चंदिगर के सेक्टर 44 के साइन बोर्ट पर खालिस्तान के पोस्टर लगने से एक बार फिर सवालिये निशान खड़े हुच चुके हैं क्योंकि कुछ दिन पहले पंजाब में खालिस्तान के चंडे लगने की वज़े से कई लोगों को गिरफतार भी किया गया था तो वहीं विदेशों में बैठे देश विरोधी ताकतों की कोशिशें इसके पीछे सामने आई थी आपको बता दें कि सिक फॉर जस्टिस एक ऐसी संस्था है जो लोगों को आवाहन करती है जो इस तरह की गतिविधियों को अंजाम देगा उनको इनाम दिया जाएगा सिक फॉर जस्टिस भारत तोर खासकर पंजाब में देश विरोधी काम करने वाली संस्थाओं में से एक है जिनको बैन भी किया गया है वही सेक्टर 44 के साइन बोट पर खालिस्तान जिंदाबाद का पोस्टर लगा दिखने के बाद एक बार फिर सवाल खड़े हो चुके हैं कि आखिर कारिये उन्हें गतिविधियों में से एक गतिविधि है या फिर किसी शरारती तत्वद्वारा जान बूच कर यह पोस्टर लगाए गया है चंदिगर से वोई साजकल के लिए आकरिती वर्मा की रिपोर्ट